भगवान शंकर शिव के मस्तग पर पिंडी पर शिवलिंग पर धतूरा पहली बार चड़ाया गया वो फुलेरा दूच का दिन था इसलिए शिव महापुरान की कथा कती है जिस दिन कोई मोरत नहीं हो कोई काम नहीं हो उस दिन केवल फुलेरा दूच के दिन आप किसी भी ठप नहीं हो सकता वो बढ़कर ही चलेगा सारी जिन्दगी के कांटे निकल जाते हैं सारी जिन्दगी के कांटे समाप्त हो जाते हैं फुलेरा दूच का दान समाप्त हो सकता है और फुलेरा दूच का दान पुन्य सतकर्म भजन कीरतन नामिस्समर्ण समाप्त नहीं होता है करा जाते हो अच्छाना गिर जाते हो हापड़ी भराने लगती हो थोड़ा सा चलने पर स्वास फूल जाती हो जादा चड़ने पर उनके लिए विशेश है कि धतूरे की जड़ को धतूरे का जो फल होता है उसकी जड़ महाराज निकाल कर धो कर उसको गिस कर शंकर भगवान पर उसका लेपन कर दीजिए थोड़ी सी जड़ शिवजी पर चड़ा दीजिए फूलेरा दूज के दिन उस जड़ को पानी चड़ा कर बापिस ले कर जाइए जो मिरगी का मरीज होता है जिसको दमे की शिकायत होती है स्वांस की होती है चलने में हापडी भरा जाती हो फूलेरा दूज के दिन दो पहर के समय पर उसको वो जड़ केवल तीन या चार वर सुगंद में सुंगा दी जाती है तो मिर्गी की बिमारी समात हो जाती है और जिसको दमा स्वास पुलता है उसको भी अराम लग जाता है फुलेरा दूज के दिन उसके लिए नित आनंद का सुख दे जाती है और विध्यान दे जिसको बहुत भारी बिमारी हो डाक्टर करें कि आपरिशन की जरुवत है आपरिशन कराना पड़ेगा गांट हो गई है ये हो गया है वो हो गया है निवेदन है एक धतूरा फुलेरा दूज के दिन भगवान शंकर के शिविलिंग पर समर्पित करें और पांच बेल पत्र नंदिश्वर भगवान पर और थाथ भगवान नंदी पर समर्पित करें जीवन में कितनी बड़ी भी बिमारी होगी वो आगे नहीं बढ़ सकती, आउपरेशन की जिरुवत नहीं बढ़ सकती, वो केवल फुले रहा दूजपर हो, धतूरा होता है विशेला, कैसा होता है, विशेला बहुत विशोता है धतूरे के अंतर, पर महराज, भगवान शिव को वो समर्पित किया जाता है, जैसे पारवती जी को लगा जब कोई साथ नहीं दे रहा, पारवती जी को लगा जब कहीं से सुक का नुभाव नहीं हो रहा, आनंद का नुभाव नहीं हो रहा, पारवती जी ले गई धतूरा, पारवती महीं आ ले गई, उस बिल पत्तर को, शिव को और प्रयास करना अगर दुख है तो एक धतूरा समर्पित करकर एक लोटा पानी अवश्य समर्पित कर, उनके लिए भी कहूंगा जिनको शरीर में दाद हो जाती है, खाज हो जाती है या खुजलियों का क्रम हो जाता है, उनके लिए भी माराज धतूरे का पानी, धत पानी शिव जी को समर्पित कर दो, वही पानी को ले कर जाईए और कुछ देर तक शरीर में लगाकर बेट जाईए माराज, वो केवल फुलेरा दूच का है माराज, उसको शरीर में लगाकर थोड़ी देर बेट जाईए, पंद्रा भीस मिनित तक शरीर की अंतरकत कोई वस् तीन महीने में दाद खाज किसी भी चर्म रोग होगा, वो धीरे धीरे समाप्ती की ओर हो जाएगा, माराज, फुलेरा दूच का माराज, शास्त्र कहता है, भले इसको छुपा कर रखा गया हो, शास्त्रों के नुस्तर, पर इसकी महत्वता है, जो दुकान, जो वेपार, ज धतूरा चड़ाते हो वेपार वेशाय के लिए, और वो धतूरा आप शिवरात्री के दिन सुबा चार वजे से पहले नहीं बाढ़ सकते, तो उस धतूरे को फुलेरा दूच के दिन लाल वस्तर में बांध कर अपने वेपार वाली जगा पर बांध दो, जीवन में कभी वे वेपार नीचे नहीं जाएगा, बढ़ता ही चला जाएगा, और उनके लिए भी निवेदन करूँगा, जिनके यां करजा बहुत है, बहुत कर जाएगा, चुकी नहीं राप, पैसा ही नहीं रावेपार चले तो कर जाएगा, उनके लिए भी निवेदन करूँगा, एक धत कि एक बिंदी अपने साथ में रुमाल में लगाकर अपने वेपार वेशाई की जगा पर लेकर जाएए करजा धीरे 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 जब चूकेगा जब लच्छमी आईगी तो लच्छमी की व्रधी भी वह करता है यह फुले रादूज के उपार जिस दिन मा जगजन्नी जगदंबा अंबा स्वयम भगवान शंकर को मोन होकर देख कर लापित होती है नैनों से नीर भैता शिव को हुआ क्या शंकर को क्या हुआ है योगरदानी को हुआ क्या नैन जलता मैं तो बेठी थी गंगा किनारे मैं तो बेठी थी गंगा किनारे ऐसा धक्का दिया ओ भोलेना दिल तुझ को दिया ओ भोलेना भगवान शिव ओगरदानी तरकालदर्शी काईलाशी अभिनाशी इस चित्तवर्ति के मन की बात को धार्ण करने वाई जिन लड़का और लड़की का विवा नहीं हो रहा है माराज विवा के लिए बहुत परिशान हो गए उनके लिए भी पांच बेल पत्र एक धतूरा पांच शमी पत्र आशोक सुंदरी वाले स्थान पर चाहे मंगल हो चाहे राहू हो चाहे केतू हो सारे ग्रह भले अनुकूल है नहीं है प्रतिकूल है नहीं है वो अपने अनुसार उसको लेकर समी पत्र बेल पत्र और धतूरा हाथ की हतेली में रखकर जिसका मंगल विवान नहीं हो रहा बहुत कश्ट प्रद है हाथ में रखकर अशुक सुंद्री अशुक सुंद्री का इस्थान सब को मालू है ना बगवान शंकर की जलाधारी पर शिवलिंग पारवती जी का हस्त कमल जहां से चरण जल नीचे जाता ह है राइट भाग गनेजी का इस्थान लेफ्ट भाग कार्तिके का इस्थान जलाशाय में से जलाधारी में से जो जल नीचे गिरता है बूंद बूंद वो शंकर भगवान की पांच लड़कियां जया विशहरा शामरिवारी दो तली और देव शंकर जी की एक लड़की और छटे नंबर की उसका इस्थान इन पानी जो जाता है उसके बीच में जो मोटी सी लाइन होती है उस मोटी सी लाइन पर जो इस्थान है वो अशुक सुन्दरी का इस्थान किसका इस्थान है अशुक सुन्दरी शंकर भगवान का संपून परिवार जलाधारी माता पारवत जी का हस्त कमल चरण राइट में घड़ेश जी लेफ्ट में कार्ती के जी बीच में अशोक सुन्दरी उपर से जो एक एक बुन पानी गिरा रहा है वो है शंकर भगवान की पांच लड़कियां जया विशहरा सामरीवारी दो तली और दे शिव की पांच तो जिनका विभान ही ओर आशोक सुन्दरी वाली जग़ा पर हात में लेकर नेकर वह दथूरे की सांथ शमीर पत्र बेलपत्र समर्पित करें और बाबा से निवेदन करें बाबा आपकी काम नफूर्ण थुले रादूच कि अशोक सुन्दरी पर जो धतूरा चड़ता है वैसे तो अशोक सु झाल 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 झाल